Hello dosto, आप सबों का स्वागत है d education के youtub chanal पे। हम लोग आज पढ़ने वाले हैं मिक्स क्वेश्चंस जो मैथ का होगा, जिसमें से कि सभी क्वेश्चंस रेलवे और ग्रुप डी में पूछे गए हैं, यानी कि रेलवे में ही हुआ एग्जाम में पूछा गया, रेलवे आरपीएफ में, रेलवे ग्रुप डी में, रेलवे ntpc में, यानी कि रेलवे के द्वारा जितनी भी पूछी जाती है क्वेश्चंस उन सब क्वेश्चनों का मिक्स है, जिसमें से कि हर रोज़ एक सेट्स को डिस्कस करेंगे, जिसमें से कि 15 क्वेश्चंस रहेंगे और उसको सॉल्व किया जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। स्टार्ट करने से वीडियो पहले एक बार लाइक कर दें, शेयर कर दें एंड सब्सक्राइब भी कर लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है पढ़िए। पहला क्वेश्चन है कि त्रिभुज का परिमाप तथा अंतःत्रिज्या क्रमशः 64 सेंटीमीटर और 8 सेंटीमीटर है, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल बताइए। यानी आपसे कह दिया कि जो परिमाप दिया हुआ, क्या दिया हुआ है कि परिमाप आपको दिया हुआ है, कितना परिमाप दिया है, तो परिमाप है 64 सेंटीमीटर एंड जो अंतः त्रिज्या है, क्या है, जो अंतः त्रिज्या है वह कितना दिया हुआ है, तो अंतः त्रिज्या है 8 सेंटीमीटर। आपसे पूछा है कि आपको बताना है कि क्षेत्रफल क्या होगा। क्या बताना है कि क्षेत्रफल क्या होगा, क्षेत्रफल आपको ज्ञात करना है। तो सर जब भी आपको अंतःत्रिज्या का मान दे के और इसमें से किसी परिमाप पूछ ले या क्षेत्रफल पूछे, तब देखिए क्या करते हैं। इसके लिए आपके पास एक सूत्र होता है, क्या होता है, आपके पास एक सूत्र होता है अंतःत्रिज्या का, उसको देखते हैं क्या है। सर अंतःत्रिज्या का एक सूत्र होता है, अंतःत्रिज्या का सूत्र होता है, क्या होता है सर, तो क्षेत्रफल बटे में क्या होता है, तो अर्ध परिमाप, क्षेत्रफल बटे में अर्ध परिमाप होता है। देखिए अंतःत्रिज्या कितना दिया हुआ है, 8 सेंटीमीटर, 8 सेंटीमीटर लिख लेते हैं। सर क्षेत्रफल तो पूछ रहा है तो क्षेत्रफल को ऐसे ही छोड़ देंगे। सर अर्ध परिमाप, यहाँ पे आपको परिमाप दिया हुआ है और यह अर्ध परिमाप पूछ रहा है, यानी कि परिमाप का आधा। सर परिमाप है आपका 64, इसका आधा कितना होगा, 2 से भाग दीजिए, हो जाएगा कितना, 32। कितना हो जाएगा, 32। तो यहाँ पे रख लेते हैं कितना, 32, और इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो आठ दूना के सोलह और त्रि के चौबीस एक पच्चीस, यानी कि क्षेत्रफल कितना हो गया, तो क्षेत्रफल हो जाएगा 256। तो कहेंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, 256 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो पहला क्वेश्चन का कितना हो जाएगा, पहला क्वेश्चन अगर आपसे पूछे कि कितना इसका आंसर हो जाएगा, तो कहेंगे कि इसका आंसर हो जाएगा दो सौ छप्पन हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन बोल रहा है आपसे, अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि यदि साइन थीटा, क्या यदि आपको दिया हुआ है कि five sine theta plus twelve cos theta equal to thirteen है, तो आपको ज्ञात करना है कि five cos theta minus twelve sine theta equal to क्या होगा। तो सर ऐसा जब भी आपसे क्वेश्चन दे तो इसको ज्ञात करने का आप दो तरीके से याद कर सकते हैं। एक होता है सूत्र के माध्यम से, एक होता है बेसिक तरीका से। सूत्र में देखिए क्या होता है। सूत्र में अगर आपसे पूछे तो सूत्र में क्या किया जाता है, अगर आपसे पूछे, अगर आपको दे दिया हुआ है कि A sine theta, A sine theta plus A sine theta plus B, क्या B cos theta equal to C है। अगर आपसे पूछ देगा कि A cos theta minus B sine theta equal to what, तब इसके लिए सूत्र होता है under root A square plus B square minus C square. तो सर यहाँ पे देखिए जो इसको क्या क्या मानेंगे, इसको ए मानेंगे, यह होता है बी और यह क्या होता है सी। अब ए के जगह पर रखिए, ए के मान पर रखिए, ए का मान क्या रखेंगे, ए का मान है पाँच, पाँच का स्क्वायर करते हैं, कितना करते हैं तो पाँच का स्क्वायर रखिए, तो पाँच का स्क्वायर प्लस बारह का स्क्वायर माइनस सी कितना है तेरह, तो तेरह का स्क्वायर कर लेंगे और अंडर रूट है तो अंडर रूट में कर लेंगे। आगे सॉल्व कीजिए इसको, इसको जब सॉल्व कीजिएगा तो क्या हो जाएगा, इसको सॉल्व कीजिए तो इसको जब सॉल्व कीजिएगा तो मिल जाएगा पाँच का स्क्वायर होता है पच्चीस, बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस और तेरह का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर। ठीक, बारह का स्क्वायर पच्चीस का स्क्वायर में अगर जोड़िएगा तो ये होगा एक सौ उनहत्तर माइनस एक सौ उनहत्तर, एक सौ उनहत्तर में से एक सौ उनहत्तर घटेगा तो क्या हो जाएगा जीरो, इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा तो जीरो हो जाएगा। तो इस प्रकार यह क्वेश्चंस बनता है। तो ऐसा जब भी आपको क्वेश्चन दे दे तो कैसे बनेगा, तो ऐसा होगा। ये तो हुआ सूत्र के माध्यम से। अगर आपको बेसिक तरीका से अगर पता करना हो कि बेसिक तरीका से कैसे बनेगा, तब देखिए क्या किया जाएगा। बेसिक तरीका से अगर आपसे पूछे तो क्या किया जाता है, चलिए बेसिक तरीका से देखते हैं क्या होता है। बेसिक तरीका से, अगर बेसिक तरीका से कहता तो बस दोनों तरफ क्या करते हैं, इसके दोनों तरफ, इसके दोनों तरफ क्या करते हैं कि स्क्वायर कर देते, इधर भी स्क्वायर करते और इधर भी स्क्वायर करते और दोनों तरफ स्क्वायर करके सॉल्व करते और फिर जो आता मान उसको पुटअप कर लेते। तो वहाँ से ऐसे भी क्वेश्चंस बन सकता है, तो उसको ऐसे करके भी बनाया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि दो संख्याओं का लसा, क्या दो संख्याओं का लसा तथा मसा क्रमशः 160 और 8, मतलब कहा कि एलसीएम आपको दे दिया हुआ है 160 और एचसीएफ आपको दे दिया हुआ है कितना 8। तो पूछा है कि आप बताइए कि जो दोनों संख्या है उनका योगफल ज्ञात कीजिए कि दोनों संख्याओं का योगफल क्या होगा, आपको बताना है। तो सर आपको पता होगा कि एक एलसीएम बराबर क्या होता है। सर एलसीएम निकलता कैसे है? तो सर एलसीएम बराबर होता है, एलसीएम बराबर होता है एचसीएफ गुणे दोनों संख्याओं का गुणनफल, दोनों संख्या का क्या होता है, गुणनफल होता है, दोनों संख्या का गुणनफलों का अनुपात, क्या गुणनफलों का अनुपात होता है, अनुपात होता है। यानी कि क्या होता है, तो एलसीएम, एलसीएम क्या होता है, तो एलसीएम बराबर एचसीएफ गुणे दोनों संख्याओं का अनुपात। तो लिखिए कैसा कैसा, इसको प्रूफ भी करके देख देख सकते हैं। देखिए एलसीएम मेरा कितना है, एलसीएम देखिए कितना है, तो एलसीएम देखिए कितना है, एलसीएम आपको दिया हुआ 160, 160 लिख लेते हैं। एचसीएफ कितना है, एचसीएफ है 8, और यह क्या होगा गुणे दोनों संख्याओं का गुणनफलों का अनुपात, दोनों संख्या, संख्या के गुणनफलों का अनुपात। सर इसको कटाइएगा तो कितने टाइम्स में जाएगा, 20 टाइम, 20 बार में कटेगा, 20 बार में कटेगा। यानी कि आपको अब क्या मिल गया, आपको मिल गया 20, यानी कि दो ऐसी संख्या को सर्च करना है जिसका कि गुणनफल क्या हो, 20 हो और अनुपात में हो। तो सर ऐसी संख्या क्या होगा, 5 और 4, 5 और 4 दो संख्या है जिसका गुणनफल क्या हो गया, 20 हो गया। यानी कि आपका रेशियो कितना मिल गया, 5 अनुपात 4 का रेशियो मिल गया। आप कहिएगा कि ऐसा और संख्या मिलेगा, जैसे कहिएगा कि 2 और 5, 2 और 10, तो 2 और 10 सर अनुपात में कटाएगा तो एक अनुपात 5 हो जाएगा, तो यह संख्या नहीं है तो इसलिए इसको नहीं लेंगे। किसको लेंगे, तो लेंगे 4 और 5 को, वह संख्या 4 और 5 है जिसका कि अनुपात जो होगा गुणनफल पे 20 आएगा।
तो अब क्या हो गया, चार अनुपात पाँच, और यहाँ पे क्या होगा, आठ संख्या रखा हुआ है तो इससे क्या करेंगे, आठ से गुणा कर देंगे। तो जब आठ से गुणा करेंगे तो आठ पचे चालीस और आठ चौके बत्तीस, यानी दो संख्या क्या मिल गया, चालीस और बत्तीस। अगर चालीस और बत्तीस का अगर देखा जाए तो चालीस और बत्तीस का एच सी एफ कितना होता है, आठ होता है, और इसका एल सी एम भी कितना हो जाएगा, एक सौ साठ हो जाएगा। तो यही पूछा है कि जो दोनों संख्या है इसका योगफल क्या होगा, तो चालीस अब प्लस बत्तीस इक्वल टू कितना हो जाएगा, बहत्तर हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बहत्तर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़िए। अगला क्वेश्चन बनाइए, एक बार बनाने का प्रयास कीजिए। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन को देखिए क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन को देखिए ध्यान से। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, आपको बताना है कि 480 रुपया के कोई धनराशि है, क्या है, 480 रुपया की कोई धनराशि साधारण ब्याज की वार्षिक दर से दो वर्षों में 600 रुपये हो जाती है। यानी 400 रुपये जब आप लगाते हैं तो कोई एक निश्चित दर है जिससे कि दो वर्ष में 600 रुपये हो जाती है, ठीक है। यदि वार्ष यदि ब्याज का वार्षिक दर दो प्रतिशत वृद्धि हो जाती, यानी कि जो दर पहले लग रहा था उसमें दो प्रतिशत की वृद्धि कर दी जाए तो कितनी राशि हो जाएगी, यानी जो छः सौ रुपये होता था अब कितनी हो जाएगी बताना है। तो देखिए इसको कैसे बनाते हैं। इसके लिए क्या करना होगा कि आपको पता होगा कि साधारण ब्याज है, आपको जब दो प्रतिशत का वृद्धि हुआ तो चार सौ अस्सी रुपये है, चार सौ अस्सी का जो दो प्रतिशत वृद्धि यानी कि दो प्रतिशत और लगा होगा, जितना रेट लग रहा है उससे दो प्रतिशत और अधिक लगेगा, दो प्रतिशत रेट रख लेंगे, दो वर्ष का ए रख लेंगे और इसको क्या करेंगे, निकाल देंगे साधारण, क्योंकि आपको पता है ना कि सी आई बराबर तो होता ही है P into R into T अब आई अपॉन में का हंड्रेड, तो पी आर और टी हो गया। अब यहाँ से क्या करते हैं, कटाइए और यहाँ से सॉल्व कीजिए, दो दूना के चार, यानी कि अड़तालीस गुणे चार बटे में दस गुणा कीजिए तो चार चार आठ है बत्तीस, तीन चौचौ के सोलह, तीन उन्नीस, उन्नीस पॉइंट वन, यानी कि उन्नीस रुपये का क्या होगा, वृद्धि होगा, उन्नीस रुपये का, उन्नीस पॉइंट दो रुपये का वृद्धि होगा। पहले कितना था, पहले मिल रहा था छः सौ रुपये, पहले मिल रहा था छः सौ रुपये प्लस उन्नीस रुपया बीस पैसा का वृद्धि हो गया, तब कितना टोटल मिल जाएगा अब छः सौ उन्नीस रुपया बीस पैसा जो होगा क्या होगा रुपये इसको अब मिलेगा। अब कितना मिलेगा, छः सौ उन्नीस रुपया बीस पैसा इसको मिलेगा।
चलिए आगे देखते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, बोल रहा है कि आपको बताना है कि दो संख्याओं का, दो संख्याओं का गुणनफल प्राप्त करें जिनका लघुत्तम समापवर्तक 70, यानी कि आपको एक तरफ से बोल दिया कि एलसीएम आपका कितना है, 70 है, और कहा जिसका महत्तम समापवर्तक यानी कि एचसीएफ कितना है, तो एचसीएफ आपसे बोल दिया कि 7, ठीक। और आपसे पूछ रहा है कि दोनों अंकों का गुणनफल प्राप्त करें, यानी कि दोनों अंकों का गुणनफल क्या होगा, आपको बताना है कि दोनों अंकों का गुणनफल क्या होगा। सर आपको पता है कि क्या होता है, तो एलसीएम गुणे एचसीएफ इक्वल टू फर्स्ट संख्या गुणे सेकेंड संख्या, यानी पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या। आपसे दोनों संख्याओं का गुणनफल ही तो पूछा है, तो पूछा है एलसीएम आपका है 70, एचसीएफ है 7 और दोनों का गुणनफल पूछा है तो कर लेंगे। तो गुणा कीजिए सतसते उनचास, यानी कि इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो 490 हो जाएगा। एलसीएम दिया था, एचसीएफ दिया था, दोनों का गुणनफल पूछ रहा था, दोनों का गुणनफल का कर लिए, निकाल लिए, इसलिए इसका राइट आंसर 790 हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या, अगला क्वेश्चन को देखिए क्या है। अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि पाइप ए किसी खाली टंकी को 6 घंटे में भरता है। कोई पाइप ए है जो कि खाली टंकी को कितने घंटा में भरता है, 6 घंटा में भरता है। लिख लेते हैं यहाँ पे कि क्या है, पाइप ए क्या है, पाइप ए लिख लीजिए यहाँ पे क्या भर रहा है। कोई पाइप ए है जो कि 6 घंटा में भरता है, कितने घंटा में भरता है, तो 6 घंटा में भरता है। पाइप, जबकि यह पाइप बी के साथ मिलकर 4 घंटा में भरता है, यानी कि जब ए और प्लस बी मिलकर कार्य कर रहे थे तो 4 घंटा में भर रहे थे, यानी कि जब दोनों साथ में कार्य कर रहे थे तो कितने घंटे में भर रहे थे, 4 घंटे में भर रहे थे। केवल बी को पहले 1 घंटे के लिए खोला जाता है, उसके बाद ए को भी चालू कर दिया जाता है। तो अब टंकी को भरने में कुल कितना समय लगेगा आपको बताना है। आप बताइए कि ए और बी मिलकर 4 घंटा में करता है और ए अकेले 6 घंटा में करता है, तो अकेले बी कितने घंटा में करता है, तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं ना, यहाँ पे आप बना सकते हैं कि देखिए कि बी कितने घंटा में अकेले कर सकता है। तो ए बी मिलकर 4 घंटा में, ए अकेले 6 घंटा में, तो बी अकेले कितने घंटा में करेगा, तो 4 गुणे छः और यहाँ पे करेंगे 2, कटा देंगे तो 2 हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा 12, क्योंकि ए बी में से ए प्लस बी में से ए को घटा दीजिएगा तो कितना हो जाएगा 12, यानी कि बी अकेले अगर करता है तो 12 घंटा में कर देता, ए अकेले काम को 6 घंटा में कर देता है और बी अकेले काम को कितने घंटा में, 12 घंटा में, क्योंकि दोनों मिलकर 4 घंटा में कर रहा था। अब देखिए अब क्या बोल रहा है, पढ़िए आगे क्या कह रहा है।
कि केवल बी को पहले एक घंटे के लिए खोल दिया जाता है, उसके बाद एक को भी चालू कर दिया जाता है। यानी कि शुरुआत जो हो रहा है, शुरुआत जो कर रहा है, पहले एक घंटा बी कर रहा है। देखिए ए क्या किया है कि ए तो छः घंटा में कर रहा था, ठीक है, बी कितने घंटा में कर सकता है, बारह घंटा में कर सकता है। दोनों का कार्य कितना हो जाएगा, दोनों का एलसीएम बारह, इसका क्षमता होगा दो का, तो इसका क्षमता क्या होगा, एक का। आपसे बोला कि बी जो है पहले एक घंटे के लिए खोला गया, जब पहले एक घंटे के लिए खोला जाएगा तो एक घंटा में यह कितना काम करेगा, एक काम करेगा, तो बारह काम में से एक काम तो कर देगा, एक काम कर देगा तो काम कितना हो गया बचा, अब आपके शेष काम बच गए ग्यारह। अब क्या करेगा कि दोनों के दोनों एक साथ करना स्टार्ट करेंगे, तो दो के क्षमता से यह और एक के क्षमता से यह, यानी कि अब दोनों जब ए और बी मिल जाएंगे, जब ए और बी मिल जाएंगे तो तीन से क्षमता से काम करेंगे। टोटल काम कितना है ग्यारह, तो ग्यारह को आप तीन से क्या कीजिए, भाग दे दीजिए। देखिए कितने दिन में कर रहा है, तो जब ग्यारह को भाग दीजिएगा तो तितली के नौ आ दो ग्यारह, यानी कि तीन घंटा इतना मिनट में, तो मिनट को चेंज करने के लिए साठ से क्या करते हैं, गुणा कर दीजिए, कटाइएगा हो जाएगा बीस, यानी कि कितना हो गया। तो आगे बढ़िए, आगे सॉल्व कीजिए तो क्या होगा, तो इसको सॉल्व कीजिएगा तो तीन घंटा चालीस मिनट, कितना हुआ, तीन घंटा चालीस मिनट लगा। तीन घंटा चालीस मिनट कब लगा, जब दोनों लोग साथ कार्य किए तब। और एक घंटा बी पहले भी तो कर चुका था, जो एक घंटा पहले बी, तो कहेंगे तीन घंटा चालीस मिनट जब दोनों साथ किए तब, और एक घंटा पहले एक कौन किया था, बी, तो तीन घंटा और एक कितना, चार घंटा। तो इसलिए इसका राइट आंसर क्या होगा कि चार घंटा चालीस मिनट, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, चार घंटा चालीस मिनट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या, अगला क्वेश्चन है कि आपको बताना है एक व्यक्ति दो हज़ार रुपये में दो मेज को खरीदता है, बहुत बढ़िया, दो हज़ार रुपये में क्या करता है, दो मेज को खरीदता है, एक को पाँच प्रतिशत के क्या करता है, एक को पाँच प्रतिशत के हानि पर, दूसरे को पाँच प्रतिशत के लाभ पर बेचता है, जिससे कि उसे बीस रुपए की हानि हो जाती है, यानी कि ओवरऑल उसको बीस रुपए की हानि हो जाती है। तो बताना है कि दोनों मेजों का क्रय मूल्य क्या है, कि दोनों मेज कितने कितने रुपए में बेचे गए हैं, आपको बताना है। तो चलिए बनाते हैं इसको, इसको देखिए कैसे बनाएंगे, इसको बनाते हैं, बनाइए। देखिए इसको बनाने का दो तरीका से आप बना सकते हैं, एक तो बाई ऑप्शंस लेकर बना सकते हैं और एक है मैन्युअली बना सकते हैं। देखिए एक को क्या किया गया है, मिश्रण एलिगेशंस विधि से बनाइए। पहले मेज को क्या किया गया है कि पाँच प्रतिशत के लाभ पर, यानी पाँच प्रतिशत लाभ कहे तो प्लस के सेंस से कर देते हैं, और एक को क्या किया गया है कि पाँच प्रतिशत के हानि पर बेचा गया, पाँच प्रतिशत के हानि पर और पाँच प्रतिशत के लाभ पर, यहाँ पे हानि कर लेते हैं। क्या है, ये हानि वाला है, क्या है, ये हानि है और ये क्या है, प्लस, यानी कि फिर से लिख लेते हैं। देखिए एक पहला क्या है कि पहले को पाँच प्रतिशत के हानि पर और दूसरे को पाँच प्रतिशत के लाभ पर क्या किया गया है, बेचा गया है। दूसरे को पाँच प्रतिशत के क्या किया गया है, लाभ पर बेचा गया है। ओवरऑल क्या हुआ कि उसको बीस रुपए की हानि हो जाती है। कितने में, दो हज़ार में। सर जब दो हज़ार में बीस प्रतिशत की हानि होती है तो देख लेते हैं बीस रुपए की हानि दो हज़ार पे होती है तो देख लेते हैं कि कितना परसेंट की हानि होती है। तो दो जीरो से दो जीरो, एक जीरो से एक जीरो, यानी कि हानि कितना का हुआ, ओवरऑल एक परसेंट का क्या हुआ, हानि हुआ। तो यहाँ पे लिख लेते हैं कि ओवरऑल कितना परसेंट का हानि हुआ, तो एक परसेंट का हानि हुआ। अब क्या करते हैं, एलिगेशंस विधि को लगा देते हैं मिश्रण वाला। अब देखिए यह प्लस पाँच है, प्लस पाँच में से माइनस का करना है, माइनस वन करना है, ठीक है। और यहाँ पे क्या करना है कि माइनस पाँच में से फिर घटाना है माइनस वन, क्या घटाना है, माइनस वन घटाना है। तो माइनस माइनस प्लस पाँच एक कितना हो जाएगा, छः, और इसको कीजिएगा तो कितना होगा माइनस, और यह माइनस माइनस प्लस तो कितना हो जाएगा चार प्रतिशत का हानि, यानी कि छः अनुपात चार का क्या हुआ, रेशियो आया। जब छः अनुपात चार का रेशियो आया तो छः अनुपात चार का टोटल यानी कि छः अनुपात चार यानी दोनों का योग कितना है, अनुपात दस बराबर कितना, अनुपात दस बराबर है कितना, दो हजार। अनुपात दस बराबर कितना, अनुपात दस बराबर है दो हजार। तो आपको बताना है कि छः और कितना होगा, तो कटा दीजिए, कट गया। तो क्या होगा, एक अनुपात का मान कितना आया दो सौ, तो छः अनुपात का मान कितना, अनुपात छः का मान आ जाएगा कितना बारह सौ, और अनुपात चार का मान कितना आ जाएगा आठ सौ। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बारह सौ और आठ सौ हो जाएगा। इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो बारह सौ और छः सौ इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि तीन अंकों की संख्या में, देखिए तीन अंकों की संख्या में सैकड़े वाले स्थान का अंक इकाई वाले स्थान के अंक से चार गुना है और दहाई वाला स्थान का अंक इकाई वाले अंक से तीन गुना है। तीनों अंकों का योग क्या है, आठ है। तो बताना है कि दहाई वाला स्थान क्या होगा। देखिए इसको कैसे बनाएंगे, जैसे जैसे कह रहा है वैसे वैसे इसको क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं और इसको लेते हैं। देखिए जैसे कह रहा है उसको पढ़िए। आपको लेना है तीन अंकों वाली संख्या। मान लेते हैं कि क्या करते हैं हम कि एक्स, वाई और जेड, यह क्या है, तीन अंक की संख्या है। एक्स वाई जेड क्या है, तीन अंकों की संख्या है। इकाई, दहाई और सैकड़े तीन अंकों की संख्या है। आपसे बोला है कि जो सैकड़े वाला स्थान है, कौन, इकाई, दहाई, सैकड़े। आपसे बोला कि जो सैकड़े वाला स्थान है मतलब जेड, इसको मानते हैं इकाई, दहाई, सैकड़े। तो कहा कि जो सैकड़े वाला स्थान का अंक जो है इकाई, इकाई क्या, एक्स। कहा कि सैकड़े वाले स्थान का अंक इकाई वाले स्थान के अंक से चार गुना है। सैकड़े वाला अंक इकाई वाले अंक से क्या है, चार गुना है। मतलब कि जब यह चार अनुपात वन के रेशियो में है, मतलब कि जब जेड चार हो तो इकाई क्या हो, एक हो, मतलब सैकड़े चार तो इकाई एक है। आगे पढ़िए, और दहाई वाले स्थान का अंक, दहाई वाला अंक क्या है, तो दहाई वाला अंक आपका है, दहाई वाला अंक क्या है, वाई। दहाई वाला स्थान का अंक इकाई वाले अंक से तीन गुना है, मतलब कि इकाई वाले अंक से क्या है, तीन गुना है। कौन, दहाई वाला। बात समझ में आ गया। फिर से कहा कि सैकड़े वाला अंक जो है इकाई अंक से चार गुना है, तो चार गुना लिख लिए। दहाई वाला अंक जो है इकाई से क्या है, तीन गुना, क्योंकि इसको इकाई, इसको दहाई और इसको सैकड़े माने, मान दिए। अब आपको रेशियो दे दिया, अब रेशियो को क्या कीजिए, भरिए। यहाँ पे लिख लेते हैं जेड अनुपात एक्स अनुपात वाई। देखिए जेड अनुपात एक का अनुपात का मान क्या होगा, वन। देखिए यहाँ पे x का मान वन है, यहाँ पर भी x का मान क्या है, वन है, और यहाँ पे y का मान तीन और z का मान क्या हो गया, चार। तो आपको पता है z का मान चार तो चार, y का मान एक तो एक, और सॉरी x का मान एक तो एक, और y का मान कितना होता है, तो y का मान तीन तो तीन रख लेते हैं। इसको सजा के लिखना है तो लिख सकते हैं, क्योंकि z y x है तो z है फोर, y कितना है थ्री और एक। आपसे पूछा है कि बताइए कि दहाई वाला स्थान का अंक क्या होगा, तो दहाई वाला स्थान का अंक क्या होगा, तो तीन होगा, क्योंकि इसमें तीनों का योग भी क्या हो गया, आठ हो गया। क्योंकि देखिए चार तीन सात एक आठ, तो चार तीन सात एक आठ हो गया, तो कहेंगे कि इसका दहाई वाला अंक क्या होगा, तीन होगा। इसलिए इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका इकाई, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर तीन हो जाएगा। इसलिए ऑप्शन नंबर ए क्या है, इसका राइट आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन को पढ़िए। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा होगा कि अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि बताना है, क्या बताना है सर, तो देखिए आपसे पूछा है कि तीन रूट पाँच तीन रूट पाँच प्लस अंडर रूट एक सौ पच्चीस का मान इतना है, तो अस्सी प्लस सिक्स रूट पाँच का मान ज्ञात कीजिए। आपको ज्ञात करना है इसका मान। सर देखिए इसको तोड़ते हैं, क्या करते हैं, यह क्या दिया हुआ है तो थ्री रूट पाँच तो आपको दिया हुआ है। सर इसको तोड़ सकते हैं पच्चीस पाँच एक सौ पच्चीस, इसको अंडर रूट में लिख सकते हैं पच्चीस गुणे पाँच, क्योंकि हो गया, और इसका मान है सत्रह पॉइंट एट एट एट, इसका क्या है सत्रह पॉइंट एट एट। और आपको क्या कहा है, आपको ज्ञात क्या करना है, आपको ज्ञात करना है अस्सी रूट पाँच। तो सर इसको क्या करिए कि सॉल्व कीजिए, एक बार और सॉल्व कीजिए। तो इसको रखिएगा तो थ्री रूट पाँच प्लस यह क्या हो जाएगा पाँच रूट पाँच इक्वल टू सत्रह पॉइंट एट एट, क्या हो गया सत्रह पॉइंट एट एट। आपको बताना है इसको, तो अब क्या लीजिए तोड़िए इसको, तो अस्सी दिया हुआ है, अस्सी को सोलह गुणे पाँच कर सकते हैं, तो कहिएगा कि हाँ, इसको तो तोड़ नहीं सकते, इसको जैसा का तैसा छोड़ देते हैं। सर इसको बाहर निकालिएगा तो चार रूट पाँच अब प्लस क्या सिक्स रूट पाँच। अब देखिए रूट पाँच रूट पाँच है, दोनों को जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा टेन, कितना हो जाएगा टेन रूट पाँच, कितना हो जाएगा टेन रूट पाँच। आपको टेन रूट पाँच का क्या करना है, मान निकालना है। अगर इसको जोड़िएगा तो आठ रूट पाँच का मान आपको कितना आ जाएगा, उसको सॉल्व कीजिएगा, इसको जोड़िएगा तो आठ जोड़िए तो इसको जोड़िएगा तो कितना होगा पाँच तीन आठ, यानी कि आठ रूट पाँच का मान जो है सत्रह पॉइंट एट एट है। आपको बताना है कि दस रूट पाँच का मान क्या होगा। आठ रूट पाँच का मान इतना, इसलिए एक रूट पाँच का मान आठ रूट पाँच का मान निकाल लेंगे इतना, इसलिए दस रूट पाँच का मान क्या होगा ज्ञात करना है। देखिए पाँच रूट पाँच से रूट पाँच कटा, दो से कटाए दो पाँचे दस, दो चौके आठ। अब इसको सॉल्व कीजिए कीजिएगा, जब इसको आप सॉल्व कीजिएगा, सॉल्व करने के बाद आपको जब गुणा भागा कर लीजिएगा तो गुणा कीजिएगा, किसमें किसमें आपको गुणा करना होगा, तो सत्रह पॉइंट एट एट गुणे फाइव अब बटे में जब आप फोर से गुणा करके डिवाइड कीजिएगा तब इसका राइट आंसर आ जाएगा बाईस पॉइंट थ्री फाइव। तब इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बाईस पॉइंट तीन पाँच, बाईस पॉइंट तीन से इसका क्या होगा राइट आंसर होगा। इसका मतलब कि राइट आंसर क्या है ऑप्शन नंबर ए जो है क्या है इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन बोल रहा है पढ़िए कि चार वर्ष पहले पूजा की आयु चार वर्ष बाद दीपा की आयु का बराबर हो जाता है। ठीक है, पूजा के चार वर्ष के बाद का आयु दीपा के चार वर्ष पहले के आयु का तीन अनुपात इतना गुना है, तो उनकी वर्तमान आयु का अनुपात क्या होगा आपको बताना है। देखिए तो इसको सॉल्व कीजिए, क्या कह रहा है देखिए आपसे पहला कहा कि चार वर्ष पहले पूजा क्या, चार वर्ष पहले पूजा का, तो पूजा का चार वर्ष पहले, चार वर्ष पहले दीपा के चार वर्ष बाद, दीपा के चार वर्ष बाद के आयु का बराबर है। पूजा के चार वर्ष पहले दीपा के चार वर्ष बाद के बराबर है। तो आप इसको पूजा को और दीपा को इधर लाइएगा तो पूजा और दीपा के बीच का अंतर कितना हो जाएगा, आठ, माइनस इधर जाएगा तो प्लस। एगो इक्वेशन का हुआ फर्स्ट, इस इक्वेशन को यहीं पे छोड़ दीजिए। आगे पढ़िए क्या बोल रहा है। अब बोला कि पूजा के चार वर्ष बाद का आयु, पूजा के चार वर्ष बाद का आयु, चार वर्ष बाद के लिए चार प्लस जोड़ देंगे, चार वर्ष बाद का आयु दीपा के चार वर्ष पहले के आयु का क्या है, तीन गुना, मतलब यह तीन गुना है तो यह क्या है, एक है। इसको सॉल्व कीजिएगा तो p plus four equal to three d minus कितना, बारह। अब इसको सॉल्व कीजिएगा तो p minus three d equal to क्या होगा, माइनस इधर आएगा तो क्या होगा, चार तीन बारह माइनस बारह, तो ये माइनस माइनस क्या होगा, माइनस सोलह हो जाएगा। कितना हो जाएगा, माइनस सोलह। यह क्या होगा, इक्वेशन सेकेंड नंबर हो जाएगा। अब आगे सॉल्व कीजिए, आगे सॉल्व कीजिए तो समीकरण एक और दो को क्या कीजिए, समीकरण एक लीजिए। समीकरण एक क्या है, समीकरण एक में है p minus d equal to आठ और p minus three d equal to कितना है, माइनस सोलह। अब दोनों को क्या कीजिए, जोड़िए, क्या कीजिए, जोड़िए। क्या हो रहा है, जब इसको सॉल्व कीजिएगा आप तो देखिए अब क्या कीजिए, इसको घटाइए तो माइनस यह होगा प्लस, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, ये तो कट जाएगा, एक तीन गो डी में से एक गो डी घट जाएगा तो कितना हो जाएगा two d, two d equal to कितना, टू डी आठ, आठ दूना के सोलह, आठ तिरी के चौबीस, तो यहाँ से कटा दीजिए दो से, तो डी का मान क्या हो जाएगा बारह। यानी कि जब डी का मान हो गया बारह तो डी का मान यहाँ पे रख लीजिए, डी का मान जब यहाँ पे माइनस में है इधर आएगा तो क्या होगा प्लस में, तो पी का मान कितना हो जाएगा बीस हो जाएगा। आपसे पूछा किसका है, तो आपसे पूछा है कि पूजा और जो दीपा है उसे का अनुपात पूछा है, तो पूजा का उम्र हुआ बीस बरिस, इसका हुआ बारह बरिस, तो चार पाँचे बीस चरतियाई बारह होता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, तो चरतियाई बारह, तो यहाँ पे तीन हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो पाँच अनुपात तीन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन है कि आपको बताना है कि एक दूध में, एक दूध के जार में चालीस प्रतिशत पानी है, इसके एक हिस्से दूसरे हिस्से से बदल दिया जाता है जिसमें कि उन्नीस प्रतिशत पानी है। अब पानी का प्रतिशत छब्बीस हो जाता है तो दूध का कितना मात्रा बदल गया, यानी कि आपको ओवरऑल बताना है। क्या बताना है, पहले का किया गया था पहले क्या था कि एक, एक मिश्रण था जिसमें कि 40 प्रतिशत पानी था। जब इसको बदल दिया जाता है, बदल के क्या कर दिया जाता है कि 19 प्रतिशत पानी हो जाता है। पहले 40, पहले जो पानी था उसमें क्या था, यह था पहले, यह क्या था पहले, और यह क्या हुआ बदलने के बाद, यह बदलने के क्या बाद था, बदलने के बाद था। पहले था 40, अब हो गया 19। ओवरऑल का किया गया, जब दोनों को बदल दिया गया तो मिश्रण कितना हो गया, 26 हो गया। अब क्या कीजिए, इसको घटाइए ऐसे करके, तो क्या होगा उन्नीस सात छब्बीस और यह क्या हो गया चौदह, यानी कि एक अनुपात दो, मतलब एक अनुपात दो है। यानी कि आपको पूछ रहा है कि दूध का कितना मात्रा बदल गया, बदला हुआ मात्रा कितना था दो, कितना में तो दो एक तीन, तीन यानी कहेंगे कि कितना होगा तो दो बटे में तीन। बदला हुआ मात्रा कितना, कहा कि दूध की कितनी मात्रा बदल गई, तो दो, आ टोटल मात्रा कितना हुआ एक और एक, एक का प्लस दो कितना होगा तीन, तो कितनी मात्रा बदल गई तो दो बटे तीन मात्रा बदल गई। अगला क्वेश्चन देखते हैं। यह क्या क्वेश्चन था, यह क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन था। अब आएंगे, अब क्या करेंगे कि आगे के जो कल का होगा उसमें भी आज का क्वेश्चंस दस ग्यारह क्वेश्चंस था, कल से हम लोग पंद्रह क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और इसी प्रकार के क्वेश्चंस को हम लोग क्या करेंगे, सब क्वेश्चंस को देखते जाएंगे कि कौन-कौन से क्वेश्चंस बना है और कौन-कौन से क्वेश्चंस आया है, उस सारे क्वेश्चंस को क्या कर लेंगे, देख लेंगे। तो चलिए thank you देख, देखने के लिए। आ, क्या होगा ना कि हम लोग हर रोज़ ग्रुप डी में क्या है, ग्रुप डी का मतलब कि ग्रुप जो डी है, ग्रुप डी के पेपर को, जिसमें कि ग्रुप डी के पेपर में जो क्वेश्चंस पूछा है एनटीपीसी और जितने भी रेलवे से जो क्वेश्चंस हुआ है, जो प्रीवियस ईयर में पूछा गया है, उन सारे क्वेश्चंस को मिक्स करके क्या करेंगे कि पंद्रह को क्वेश्चंस का रोज़ प्रैक्टिस करेंगे और बनाइए। आप क्या कीजिए, जब भी क्वेश्चंस दें तो उस वीडियो को रोकिए, रोक के सॉल्व कीजिए, सॉल्व करके देखिए कि क्या हमने ऐसे बनाया है या नहीं बनाया, मेरा आंसर्स आ रहा है या कि नहीं आ रहा है। आ रहा है तो अच्छी बात है, नहीं आ रहा है तो उसको क्या करके देख लेंगे और एक बार और देखकर, यानी कि दोबारा देखकर इसको सॉल्व कीजिए। Thank you दोस्तों d education को देखने के लिए। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें एंड अपने दोस्तों को भी भेजें। Thank you दोस्तों d education को देखने के लिए।